तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में।
दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सभी को बताऊंगा, अगर आप लोगों को बिना इंटरनेट के आप लोगों को यूपीआई से कोई भी पैसे भेजना होगा या आप लोगों को अपना यूपीआई से बैलेंस चेक करना होगा या आप लोग किसी भी बैंक अकाउंट में पैसे भेजना चाहते हो तो वो आप लोग बिना इंटरनेट के कर पाओगे। अगर आप लोगों के पास एंड्रॉइड फोन नहीं है और आप लोगों के पास keypad phone है तो आप लोग उसमें भी बिना इंटरनेट के यूपीआई यूज कर सकते हो। तो आप लोग बिना इंटरनेट के कैसे आप लोग यूपीआई यूज कर पाओगे, कैसे आपको सेटअप करना है, सारा इस वीडियो में डिटेल के साथ बताने वाला हूं। तो आप लोग वीडियो को अंत तक देखना, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। चलिए शुरू करते हैं। तो Bina Internet Ke UPI Use करने के लिए आप लोगों को जाना है कॉल डायलर में। कॉल डायलर में जाने के बाद में आप लोगों को सबसे पहले ध्यान देना है कि आप लोगों का यूपीआई पहले से सेट होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों जो भी आपका मोबाइल नंबर आपके बैंक अकाउंट के साथ लिंक है वो यहाँ पर एयरटेल और वोडाफोन आइडिया बी और यहाँ पर बीएसएनएल का होना चाहिए। अगर आप लोगों के पास जियो का नंबर आपके बैंक में रजिस्टर्ड है तो यहाँ पर जो मैं कोड आपको बताऊंगा वो यहाँ पर काम नहीं करेगा, तो आपको ध्यान रखना है। आप लोगों के पास यहाँ पर वोडाफोन आइडिया बी और एयरटेल और बीएसएनएल का सिम कार्ड होना चाहिए। तो आप लोगों को क्या करना है, सबसे पहले आप लोगों को इसमें सेटअप करना होगा। वो कैसे आप लोग कर पाओगे, इसके लिए आप लोगों को यहाँ पर डायल करना है star nine nine H. Dial करने के बाद आपको यहाँ पर कॉल पे क्लिक कर देना है। कॉल पर आप जैसे ही क्लिक करोगे यहाँ पर कुछ welcome करके आएगा, इसको ओके कर देना है। ओके करने के बाद में आप लोगों को यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है। वेट करने के बाद में दोस्तों आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर लिख के आ जाएगा welcome to Bhim star nine nine hash और यहाँ पर बताया जा रहा है कि आप लोगों को यहाँ पर अपने इंटर करना है आपके बैंक अकाउंट के फोर डिजिट, या आप लोगों को यहाँ पर आईएफएससी कोड होता है आपके बैंक अकाउंट का, वो यहाँ पर फर्स्ट के यहाँ पर फोर डिजिट इंटर करना है। तो जैसे कि आपका यहाँ पर आपके बैंक का जो भी आईएफएससी कोड होता है वो आप लोगों को यहाँ पर फर्स्ट के चार डिजिट यहाँ पर इंटर कर देना है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर हमारा बैंक है यूनियन बैंक, तो यहाँ पर हमारा जो आईएफएससी कोड आता है यूवीआईएन, हमको यहाँ पर फर्स्ट के फोर डिजिट डालना होगा। तो जैसे कि यहाँ पर डालने के बाद में उसके बाद दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर क्लिक कर देना है सेंड पर। सेंड पर आप क्लिक करोगे उसके बाद दोस्तों आप लोग यहाँ पर रजिस्टर्ड हो जाओगे। अब यहाँ पर पूछ रहा है आपका यूपीआई पिन, तो चलिए दोस्तों इसको बैक करो। इसको बैक करने के बाद में फिर आप लोगों को यहाँ पर दोबारा से स्टार नाइन नाइन हैज और यहाँ पर कॉल पे क्लिक कर देना है। कॉल पर आप क्लिक करोगे फिर से welcome to लिख के आ जाएगा, इसको यहाँ पर ओके कर देना है। ओके करने के बाद में दोस्तों यहाँ पर थोड़ा सा आपको वेट करना होगा। वेट करने के बाद में अब आपके सामने आ चुका है। अब आप लोगों को यहाँ पर पहले नंबर पर बता रहा है, अगर आप लोगों को सेंड मनी करना है तो आप लोगों को यहाँ पर पहले नंबर पर यहाँ पर क्लिक करना होगा। अगर आपको कहीं भी पेमेंट रिक्वेस्ट मंगाना है, यानी दोस्तों आपको पेमेंट मंगाना है तो आप लोग यहाँ पर दो पर क्लिक करना। चेक बैलेंस के लिए आप लोगों को यहाँ पर थ्री नंबर यहाँ पर एंटर करना होगा। जैसे कि हम यहाँ पर चेक बैलेंस कर लेते हैं, यहाँ पर तीन नंबर दबाते हैं और उसको सेंड करते हैं। सेंड करने के बाद में आपके सामने यहाँ पर एक मैसेज यहाँ पर आ जाएगा। यहाँ पर आप लोगों को अपना यूपीआई पिन डालना है, जो भी आप लोगों का यूपीआई पिन है। तो जैसे कि हम यहाँ पर अपना यूपीआई पिन डाल देते हैं।
यूपीआई पिन डालने के बाद को यहाँ पर सेंड पर क्लिक करना है। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आप लोगों को बैलेंस शो हो जाएगा। उसके बाद इसको ओके करते हैं। अब मैं आपको और आगे बता देता हूँ आपको इसमें क्या क्या मिलने वाला है। तो फटाफट हम इसको फिर से दोबारा से वही यहाँ पर star nine nine hash enter करते हैं, ओके करते हैं। उसके बाद में दोस्तों आगे हम आपको बताते हैं कि आपको कैसे क्या करना होगा। तो दोस्तों अब मैं आपको बताऊंगा कि आप लोगों को यहाँ पर कैसे पैसे भेजना है। तो यहाँ पर सेंड मनी एक नंबर पर आ रहा है, तो आपको यहाँ पर एक नंबर डायल करना है और सेंड पर क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने इस तरीके का ऑप्शन आ जाएगा। आप लोग अगर मोबाइल नंबर से सेंड मनी करना चाहते हो, जैसे कि यहाँ पर किसी का नंबर होता है यूपीआई नंबर, जैसे कि वो आप यहाँ पर नंबर डालकर आप जैसे कि गूगल पे, फोन पे किसी में रजिस्टर्ड हो, आप नंबर से भेज सकते हो। सेकंड पे आ रहा है अगर आप यूपीआई आईडी से भेजना चाहते हो वो आप भेज सकते हो। और यहाँ पर दोस्तों फोर्थ में आ रहा है सेव बेनिफिशियरी, आप यहाँ पर जो भी बैंक अकाउंट ऐड करना चाहते हो, जिस नंबर को ऐड करना चाहते हो ऐड कर सकते हो। दोस्तों यहाँ पर पांचवें नंबर पर आ रहा है अगर आप लोग बैंक अकाउंट में पैसे भेजना चाहते हो तो आप लोगों के यहाँ पर पांच नंबर यहाँ पर इंटर करना है। और आप लोग यहाँ पर कि मैं करके दिखा देता हूँ, पांच नंबर इंटर करता हूँ, सेंड पर क्लिक करता हूँ। के बाद में दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले आपको डालना होगा जिसके खाते में आप पैसा भेजना चाहते हो उसका यहाँ पर आईएफएससी कोड डाल देना। इसके दोस्तों हमारे पास पेटीएम का अकाउंट है, हम यहाँ पर पेटीएम का एक आईएफएससी कोड डालेंगे जिसपे हम पैसे भेजकर खाने वाले हैं। तो यहाँ पर हमको आईएफएससी कोड डालने के बाद में सेंड पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर अकाउंट नंबर डालना होगा, जैसे कि हम यहाँ पर एक अकाउंट नंबर डाल देते हैं। अकाउंट नंबर डालने के बाद में आपको यहाँ पर सेंड पर क्लिक करना होगा। सेंड पर आप क्लिक करोगे, अब आप लोगों को यहाँ पर अमाउंट डालना है कि आप कितना अमाउंट भेजना चाहते हो। जैसे कि हम एग्जाम्पल के लिए दस रुपये डालकर यहाँ पर सेंड पर क्लिक करते हैं। उसके बाद में इसको सेंड करने के बाद में अब आप लोगों को यहाँ पर कुछ भी लिख सकते हो, नहीं तो आप लोग यहाँ पर जैसे कि हम यहाँ पर किसी का भी नाम डाल देते हैं। नाम डालने के बाद में दोस्तों आप लोगों को फिर यहाँ पर सेंड पर क्लिक करना है। सेंड पर क्लिक करने के बाद अब दोस्तों आप लोगों को यहाँ पर अपना यूपीआई पिन डालना है। जैसे कि हम यहाँ पर यूपीआई पिन डालते हैं और उसको सेंड पर क्लिक करते हैं। सेंड पर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो उसके बाद में दोस्तों आप लोगों के सामने यहाँ पर लिख के आ जाएगा कि आप लोगों का यहाँ पर जो ट्रांजैक्शन है वो सक्सेसफुल हो चुका है। दोस्तों इसको आप बाहर भी निकल सकते हो, जो कि यहाँ पर दो नंबर पर आ रहा है एग्जिट। अगर आप लोगों ने जिस नंबर पर पैसे भेजा है उस नंबर को सेव करना चाहते हो तो आप एक नंबर पर सिलेक्ट करना है। जैसे कि हम यहाँ पर एग्जिट करते हैं दो नंबर और यहाँ पर सेंड करते हैं। यहाँ पर एग्जिट करने के बाद में यहाँ पर लिख के आ जाएगा thank you for using our services. अगर आप लोगों के पास keypad phone है तो आप लोगों को उसमें भी इसी तरीके से डायल करना होगा। दोस्तों इसी तरीके से आप लोग Bina Internet Ke UPI से पेमेंट करना चाहते हो, यूपीआई से बैलेंस चेक करना, सारा आप लोग यहाँ पर बिना इंटरनेट के यहाँ पर यूपीआई यूज कर पाओगे। तो दोस्तों आशा करता हूँ आज का वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना ताकि उन लोगों को यहाँ पर पता लग पाए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिएगा, बाय बाय।